हेलो प्रेंट्स विल्कम बैक टू मैं चैनल में इस नहीं हैं आज मैं कुछ कलेंजों के कटिंग रिपॉर्ट करने वाली हो थे आपर देखिए जो मैंने कटिंग लगाई थी बहुत ही हेल्दी ग्रो हो रही हैं और बिल्कुल छाय में रखी तो इसलिए इनकी कंडिशन जो ह बहुत ज्यादा मतलब कि नाजुक से प्लांट हो गए हैं इधर उधर गीर भी रहे हैं यह वाला प्लांट ज्यादा अंदर रखा गया थो तो इसकी पत्तियां देखिए चोटी-चोटी हैं और बाकि यह वाले थोड़े थीक हैं यह मजबूत से हैं प्लांट तो इनहीं को 5-5 परसेंट यह 10 परसेंट और निम खली और हल्दी पावडर मैं इसमें मिला आया है आप चाहे तो फंगिसाइड पावडर मिला सकते हैं तो यहां पर देखिए मैं कुछ यह जो पॉट है आठ इंच की 6 इंच की सौरी 6 इंच की पॉट है इनिम मैं इनको रिपोट करने व तो यहां पर मिला सकते हैं तो यहां देखिए मैंने साथ गमले यहां पर भर लिए हैं कि बोड़ें इस तरह से देखिए निकालें इनको और यहां पूरूट बहुत अच्छे से हो गई है आप चाहे तो इस तरह से देखिए हैं थारूटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी सी हुई है तो एक पूरा से इसको और काला परता है कितनी ज्यादा हेल्दी कटिंग हमारी ग्रोह हुए तो एक प्लांट में में तीन तीन कटिंग लगा दूंगे एक प्लांटर में और बहुत अच्छे से ग्रोह होंगे आने वाले समय में पूरा पॉर्ट हमारा भर जाएगा इनकी थोड़ी बिजिंग भी कर देंगे बीच मे तो यहां से देखिए इस तरह से हमको निकालना है जो आपकी लंबी ज्यादा दिख रही हैं यह देखिए कितने अच्छी रूटिंग हुई है सेंड में रूटिंग बहुत अच्छी होती है और प्लांट भी हमारा ठीक हो जाता है तो इन्हीं को मैं रीपर्ट कर रही हूं तो यह थोड़ा से दोनों हाथ से ही बनेगा आप लोग प्लीज देहानी इग्णोर मत किजिएगा देखिएगा कि किस तरह से मैं ठीक से बताने पर बस रख करके इसको थोड़ा उठा करके और इसके उपर से मिट्टी भर लेनी है नीजे की पत्तियां थोड़ा से हटा दीजिए ताकि उसमें कोई फंगस अगरे ना लगे और बाकी अच्छे से से सेट कर दीजिए इस तरह से ज्यादा हीले डूली नहीं कटिंग हमारी अइस पहां दिल आरे हैं म Wanna मैं पत्ता नहीं ये देखिए ऐनने एक ब्लांटर में टीन कटिंग लगा दी अधी कभी अच्छा यह ग्रों को जाता है मैं लाइस्ट यरु मैंने बहुत सरी कटिंग लगाई थी मेरे पास काफी शार प्लांट हो गय थे और इस पार भी देख तो यह दूसरी विराइटी है रेड कलर के बहुत सुन्दर फूल आते हैं इसमें भी बिल्कुल बंचस में और जिनकी इस्टी थोड़ी से लंबी है उनको आप थोड़ा से गहराई में लगाएं तो ज्यादा अच्छा रहेगा पॉर्ट बहरा बहरा से दिखेगा और जो छो कटिंग हम लगाएं थोड़ा इसको भी घहराई में लगाएं क्योंकि यह लंबी है और आप चाहिए इसकी प्रूनिंग भी कर सकते हैं प्रूनिंग के बाद आप दुबारा से फिर से कटिंग अभी लगा सकते हैं मैंने बहुत सारी कटिंग निकली है तो मैं उनको भी इसमें फ्लावरिंग आती है तो तब तक में आपके प्लांट तयार हो जाएंगे बहुत यहासानी से तिसरा जो है तिसरा मुझे लगता है इसकी विराइटिस में नहीं है तो 3 यघ चार कटिंग मुझें लगा तो निकाल लेते हैं और कटिंग मैं आधा। तो फिर दिक्कत हो जाएगी एक ही प्लांटर में बहुत सारी कटिंग लगाएंगे तो फूरा फिर थोड़ा सा मलना मुश्किल हो जाता है इतना ज्यादा घना हो जाता है तो देखिए दो प्लांटर हमारे तैयार हो गए और चलिए हम इसी तर जल्दी से फटा फट लागा किसाम हो गई है इतने सारे मैंने आज क्रिसेंट हम भी रेपॉट किये हैं यह पर आप देख सकते हैं डेलिया मेरी मुर्जाना भी शुरू हो गया इन सबको पानी भी देना रेपॉर्टिंग पार पानी देना जरूरी होता है तो यह देखिए इतने कलांचो पाने लगा द लेकिन अब इसमें हम नहीं लगाएंगे इसमें मैं अपने एक लोने मगे कुछ प्लांट रेपॉर्ट करने वाले हूं चोटे यह पांच चार पांच इंच के जो पॉर्ट है तो देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस और यह ग्यारा ग्यारा तो कलांचो हमने रेपॉर्ट कर लिए और अब हमको एक बरिन को सबको अच्छे से पानी दे देना है पानी मैं बात में दूंगे आपको बता देती हूं किस तरह से देना है तो पानी मैं यहाँ पर सफाई कर लूँग उसके बात दूंगे नहीं तो यह बहुत ज़्याद है